नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, रात को इसकी एक चम्मच लेने से गठिया, घुटनों का दर्द, साइटिका, गर्दन एवं कमर का दर्द, हाथ पैरों में सुन्नता, दमा, पुरानी खांसी इत्यादि 80 रोग जड़ से खत्म हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम आपको 80 प्रकार के वात रोगों से निजात पाने के लिए औषधियों का अद्भुत योग बताएंगे। होने वाले सभी प्रकार के वात रोगों में लहसुन का उपयोग करना चाहिए। इससे रोगी शीघ्र ही रोग मुक्त हो जाता है, उसके शरीर की वृद्धि होती है। लहसुन केवल खाने का स्वाद ही नहीं बढ़ाता है, बल्कि इसे खाने के अनेक सारे हेल्दी फायदे भी हैं। आप सोच भी नहीं सकते कि लहसुन की एक कली कितने रोगों को पूरी तरह से ख़त्म कर सकती है। यह कई बीमारियों की रोकथाम और उपचार में अत्यधिक प्रभावी है। कुछ भी खाने या पीने से पहले लहसुन खाने से ताकत बहुत अधिक बढ़ती है, इसलिए इसका प्रयोग करें। यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्राकृतिक एंटीबायोटिक की तरह कार्य करता है। लहसुन का इस्तेमाल हम खाने का स्वाद बढ़ाने में करते हैं। इसके इस्तेमाल से खाना का टेस्ट बदल जाता है। लेकिन आप जानते हैं कि लहसुन की एक कली हमारे शरीर को कई बीमारियों से बचाती है। ये आपके खाने के स्वाद को ही नहीं बढ़ाती है, बल्कि आपकी सेहत का भी ख्याल रखती है। इससे 80 प्रकार के वात रोग जैसे पक्षाघात, लकवा, आर्दित यानी कि मुंह का लकवा, गृघ्रसी, साइटिका, जोड़ों का दर्द, हाथ पैरों में सुन्नता अथवा जकड़न, कंपन, दर्द, गर्दन एवं कमर का दर्द, स्पांडिलोसिस इत्यादि तथा दमा, पुरानी खांसी, अस्थिच्युत यानी कि डिसलोकेशन, अस्थिभग्न, फ्रैक्चर एवं अन्य स्थिर रोगों को दूर करती है। इसका सेवन माघ माह के अंत तक कर सकते हैं। व्याधि अधिक गंभीर हो तो आश्रम से वैद्यकीय सलाह लें। एक वर्ष तक भी आप ले सकते हैं, इसका प्रयोग कर सकते हैं। लकवाग्रस्त लोगों तक भी इसकी खबर पहुंचानी चाहिए। वात रोग को जड़ से मिटाने के लिए विस्तार से आप हमारे इस वॉइस ओवर को सुने। कश्यप ऋषि के अनुसार लहसुन सेवन का उत्तम समय पौष एवं माघ महीना माना जाता है, यानी कि पूष और माघ में आप इसका सेवन करें। अब बनाने की विधि जान लीजिए। 200 ग्राम लहसुन छीलकर पीस लें। 4 लीटर दूध में ये लहसुन एवं 50 ग्राम गाय के घी में मिलाकर दूध गाढ़ा होने तक उबालें। फिर इसमें 400 ग्राम मिश्री, 400 ग्राम गाय का घी तथा सौंठ, काली मिर्च, पीपर, दालचीनी, इलायची, तमालपात्र, नागकेशर, पीपरामूल, वायविडंग, अजवाइन, लौंग, च्यवक, चित्रक, हल्दी, दारू हल्दी, पुष्कर मूल, रासना, देवदार, पुनर्नवा, गोखरू, अश्वगंधा, शतावरी, विधारा, नीम, सोआ एवं कौंच के बीज का चूर्ण हर एक को तीन तीन ग्राम में मिला करके धीमी आंच पर हिलाते रहिए। मिश्रण में से घी छूटने लग जाए, गाढ़ा मावा बन जाए तब ठंडा करके इसे कांच की बरनी में भर करके रख लीजिए। अब सेवन करने की विधि जान लीजिए। 10 से 20 ग्राम यह मिश्रण सुबह गाय के दूध के साथ लेना है। पाचन शक्ति उत्तम हो तो शाम या रात को पुनः आप ले सकते हैं। भोजन में मूली, अधिक तेल एवं घी तथा खट्टे पदार्थों का सेवन न करें। स्नान एवं पानी के लिए गुनगुने पानी का प्रयोग करें, पीने के लिए भी। लहसुन के 12 अन्य फायदों को जान लेते हैं। आइए, ब्लड सर्कुलेशन और हृदय के लिए। कई लोगों का यह मानना है कि लहसुन खाने से हाइपरटेंशन के लक्षणों से बहुत आराम मिलता है। यह न केवल ब्लड सर्कुलेशन को नियमित करता है, बल्कि दिल से संबंधित गंभीर समस्याओं को भी दूर करता है। साथ ही लीवर और मूत्राशय को भी सुचारू रूप से काम करने में सहायक का करता है। ये भूख बढ़ाए। जी हाँ, यह डाइजेस्टिव सिस्टम को पूरी तरह ठीक करता है और भूख भी बढ़ाता है। जब भी आपको घबराहट होती है तो पेट में एसिड बनता है। लहसुन इस एसिड को बनने से पूरी तरह से रोकता है। यह तनाव को कम करने में भी सहायता करता है। डायबिटीज, ट्यूब्स, डिप्रेशन और कैंसर। जी हाँ, जब डिटॉक्सिफिकेशन की बात आती है तो वैकल्पिक उपचार के रूप में लहसुन बहुत प्रभावी होता है। लहसुन शरीर को सूक्ष्म जीवों और कीड़ों से बचाता है। अनेक तरह की बीमारियों जैसे कि डायबिटीज, ट्यूब्स, डिप्रेशन और कुछ प्रकार के कैंसर की रोकथाम में भी यह सहायक होता है। श्वसन तंत्र को मजबूत बनाएं। जी हाँ, लहसुन श्वसन तंत्र के लिए बहुत लाभदायक होता है। यह अस्थमा, निमोनिया, जुकाम, ब्रोंकाइटिस, पुरानी सर्दी, फेफड़ों में जमाव और कफ इत्यादि की रोकथाम एवं उपचार में बहुत प्रभावशाली होता है। दांत दर्द से निजात दिलाता है। जी हाँ, अगर आपके दांतों में दर्द हो रहा हो तो लहसुन की एक कली काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और दर्द निवारक गुण दांत के दर्द से राहत दिलाते हैं। इसके लिए इसका एक कली पीस करके दांत के दर्द के जगह पर लगा दें। हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है ये। जी हाँ, इसका सेवन करने से न केवल ब्लड सर्कुलेशन को नियमित किया जा सकता है, बल्कि दिल से संबंधित समस्याओं को भी दूर करता है ये। जी हाँ, पेट संबंधित समस्याओं को भी दूर करता है। लहसुन पेट संबंधी समस्याओं के लिए काफ़ी फायदेमंद है। साथ ही इसका सेवन करने से आपके पेट में मौजूद विषाक्त पदार्थों को साफ कर देता है ये। पुरुषों के लिए, जी हाँ, नए अध्ययन में यह सामने आया है कि जो पुरुष लहसुन खाते हैं, महिलाएं उनकी तरफ अधिक आकर्षित होती हैं। अध्ययन के अनुसार महिलाओं को उनके पसीने की गंध अच्छी लगती है। वैज्ञानिकों का मानना है कि महिलाएं कुछ इस तरह से विकसित हो गई हैं कि अब उन्हें लहसुन खाने वाले अच्छे लगते हैं। लहसुन में एंटीबायोटिक, एंटीवायरल और एंटी फंगल गुण होते हैं।
ऐसे में पुरुषों के पसीने से आने वाली लहसुन की गंध महिलाओं को उनके स्वस्थ होने का संकेत देती है। एलर्जी को दूर रखने में, जी हाँ, कई बार मौसम बदलने की वजह से घर में बच्चे और बुजुर्ग बीमार पड़ जाते हैं। ऐसा बैक्टीरिया की वजह से होता है। बदलते मौसम में बैक्टीरिया भी अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, जिनकी वजह से बच्चों में सर्दी जुकाम देखने को मिलता है। इस सर्दी जुकाम से अगर फौरन राहत पाना चाहते हैं तो बच्चों के तकिए के नीचे लहसुन की एक कली रख दें। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिससे बदलते मौसम में बीमारियां नहीं होंगी उनको। नींद लाने में मददगार। आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में बड़ी संख्या में लोग नींद न आने की दिक्कतों का सामना कर रहे हैं। सुबह से शाम तक ऑफिस, कॉलेजों इत्यादि में थककर चूर होने के बाद नींद न आने से परेशान हो रहे लोग लहसुन का उपयोग कर सकते हैं। बताया जाता है कि यदि सोने से पहले तकिए के नीचे लहसुन को रखकर सोया जाए या लहसुन की एक कली का सेवन किया जाए तो इससे नींद बहुत अच्छी आती है। जी हाँ, अंतःशक्ति को बढ़ाने में सहायक। अगर आप सुबह उठकर खाली पेट लहसुन की दो कलियां शहद में मिला करके खाते हैं तो यह आपके अंतःशक्ति को बढ़ा देता है, चाहे आप स्त्री हों या पुरुष, यह दोनों के लिए समान रूप से कार्य करता है। यदि किसी लड़की को पीरियड्स की कोई भी परेशानी है तो वह भी सप्ताह में दो बार लहसुन की दो तीन कलियां शहद के साथ खा सकती हैं। फोड़े फुंसी को भी ये ख़त्म करता है। अगर आपको फंगल इन्फेक्शन के कारण कहीं फोड़े फुंसी हो गए हैं तो आप लहसुन को उस जगह लगा सकते हैं। लहसुन इस तरह के संक्रमण यानी कि घाव को जड़ से ख़त्म कर देता है। बस इसका प्रयोग ध्यान रखें कि गर्मियों में खास करके बहुत ज़्यादा मात्रा में ना करें, बहुत ज़्यादा मात्रा में कभी भी नहीं करना है और गर्मियों में सावधानी के साथ करना है, कम मात्रा में करना है, नहीं तो फ़ायदे की जगह आपको नुकसान हो सकता है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।